नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, आप एसएससी के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, ये वीडियो आपके लिए है। यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, एसएससी ने अभी एक लिस्ट जारी की है जिसमें कैंडिडेट को डिबार कर दिया है, यानी प्रतिबंध कर दिया है, एग्ज़ाम देने से वंचित किया जा रहा है एसएससी के। यहाँ पर सात साल का इन पर प्रतिबंध लगाया गया है कि आगामी सात वर्ष तक वो एसएससी का कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स नहीं दे सकता है। साथ ही साथ वजह भी बताइए किन कारणों से उनको डिबार किया गया है। तो ऐसे उनचास कारणों को इस वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं जिसकी वजह से कैंडिडेट यहाँ पर डिबार हुए हैं। तो आपको इन कारणों के लिए ध्यान रखना है, आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो वो कौन सी छोटी छोटी गलतियाँ हैं जिनकी वजह से कैंडिडेट डिबार हो सकते हैं। तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा। अपन एक एक करके सारी गलतियाँ देखते हैं। टोटल उनचास यहाँ पर कारण हैं जिनको मैंने फिल्टर किया है। वैसे ये पूरी लिस्ट एसएससी ने जारी की है। List of candidate who has been debarred from appearing in the commission's exam as on एक नौ दो हज़ार चौबीस, एक सितंबर दो हज़ार चौबीस तक ये अपडेटेड लिस्ट है जो ई आर रीजन की है। इसमें कैंडिडेट का नाम, रोल नंबर है और साथ ही साथ किस एग्जाम्स में इन्होंने गलती की है और डिबार्ड पीरियड क्या है, जैसे सात वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए, और उसकी वजह क्या है। डिबार्ड होने की वजह जान से जानने से पहले ये देख लो कि एसएससी एग्जाम्स में अपनी एक सीट कैसे सुनिश्चित करें। इसे तो आपको टेक्स्ट बुक का Pass Pro ज्वाइन करके वहाँ पर प्रीवियस ईयर के पेपर से और उन पर आधारित मॉक टेस्ट से प्रैक्टिस करनी है। सारे एग्जाम्स का mock test text book pass pro में मिल जाएगा, चाहे आप SSC CGL की कर रहे हो, CHSL की कर रहे हो, CPO की कर रहे हो, एसएससी जीडी की कर रहे हो या अदर किसी रेलवे पुलिस एग्जाम्स की तैयारी करते हो। एक बार Pass Pro ले लिया, Pass Pro जो कैंडिडेट ले रहे हैं ध्यान देना, अभी टीटीजी के कूपन कोड से यहाँ पर अतिरिक्त डिस्काउंट मिल रहा है, तो इसका फ़ायदा उठा सकते हो। इसमें आपको Pass Pro में प्रीवियस ईयर के पेपर मॉक फॉर्मेट में मिल जाएंगे। जितने भी ऑनलाइन एग्जाम हुए हैं उनके प्रीवियस ईयर के पेपर, उन पेपर को अटेम्प्ट करना है, देखना है कौन सा ऐसे टॉपिक है जिनको बार बार आप गलत कर रहे हो, नोट करते हुए तैयारी करेंगे और नेक्स्ट मॉक टेस्ट उस पर सुधार करेंगे तो बिल्कुल आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और अपने खुद का आकलन हो जाएगा, टाइम मैनेजमेंट बेहतर हो जाएगा। तो स्मार्ट तरीका है, मॉक टेस्ट से तैयारी करने से पचास परसेंटेज आपकी तैयारी कंप्लीट हो जाती है। बाकी आपका सिलेबस और कंटिन्यूटी है पचास परसेंटेज तैयारी कंप्लीट करने में। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो कैंडिडेट मॉक टेस्ट से नहीं जुड़े हैं जरूर चेकआउट करना, डेमो वीडियो देख सकते हो कैसे Pass Pro ज्वाइन करना और किस प्रकार से एक साल में जो भी एग्जाम्स आए उन हेतु आपके लिए यूजफुल रहेगा ये Pass Pro. तो ये जो आप लिस्ट देखेंगे ना, इसमें कैंडिडेट का नाम है, डेट ऑफ बर्थ है और कौन से एग्जाम में वो अपीयर हुआ था। जैसे ये भी ये जो CHSL का एग्जाम हुआ है उसमें भी एक कैंडिडेट को डिबार किया गया है एक जुलाई 2024 से 30 जून 2031 तक इनको सात वर्ष के पीरियड हेतु डिबार कर दिया गया है। और कारण भी बताया, कारण इन्होंने बताया यहाँ पर इन इम्पर्सनेशन, इम्पर्सनेशन का मतलब है इनके स्थान पर कोई दूसरा कैंडिडेट बैठा बैठा था, तो जो दूसरा बैठा है उनको भी डिबार कर दिया जाता है और जिस कैंडिडेट के स्थान पर बैठा है वो तो होता ही है डिबार। तो ये जो प्रमुख रीजन आप देख रहे हो, साथ साथ ये देख रहे हो कितने पीरियड के लिए डिबार, तो मैक्सिमम कैंडिडेट सात वर्ष के लिए डिबार्ड हो रहे हैं। अलग अलग कारणों के लिए अलग अलग वर्ष हेतु उन पर प्रतिबंध लगाया जाता है। तो इसमें यहाँ पर सात वर्ष वाले काफ़ी कैंडिडेट हैं। इस टाइप से बहुत से कारण हैं। मेकिंग स्टेटमेंट, आप स्टेटमेंट गलत आपने वहाँ पर कोई बयान दे दिया है, लिख दिया है, तो ये सभी कारणों को मैंने फिल्टर किया। इस प्रकार आप देखेंगे तो लिस्ट बड़ी लंबी है। इसमें कैंडिडेट की संख्या है नौ सौ उन्नीस है और नौ सौ उन्नीस कारणों में से जो यूनिक कारण है वो देखिए उनचास यूनिक कारण है। ठीक है, तो देखते हैं इन उनचास यूनिक कारणों को। पहला कारण, appeared as a scribe with other candidate despite being a candidate, यानी उम्मीदवार होते हुए भी अन्य उम्मीदवार के स्थान पर स्क्राइब के रूप में उपस्थित होना। आप ऑलरेडी उस एग्जाम्स के उम्मीदवार थे, कैंडिडेट थे, लेकिन आप अदर कैंडिडेट के स्थान पर इम्पर्सनेशन इसमें नहीं कहेंगे, क्योंकि स्क्राइब में कैंडिडेट को छूट रहती है कि वो उसके साथ कोई एक अन्य कैंडिडेट होता है जो उनको बताता है कि सवाल क्या लिखा हुआ है। यदि उनको नहीं दिखता, ब्लाइंड है, तो स्क्राइब आ जाएगा साथ में और सवाल का आंसर वो कैंडिडेट बता देगा जिनका एक्चुअली एग्ज़ाम है और वो उनको करता रहेगा। लेकिन जब कोई कैंडिडेट के साथ स्क्राइब भी अदर कैंडिडेट हो, अदर अभ्यर्थी उस एग्जाम्स का, तो दिक्कत हो जाएगी, डिबार कर देंगे। नेक्स्ट अपना है appearing in the exam with forged admit card identity proof. कहने का मतलब जाली प्रवेश पत्र। आपने जो एडमिट कार्ड है उसमें कुछ संशोधन किया है, एडिटिंग की है, जैसे फ़ोटो में एडिटिंग कर दी या फिर आपने डेट ऑफ बर्थ में, नाम में एडिट करके आप जाली प्रवेश पत्र के साथ में एग्ज़ाम देने आए हो। आपने जाली आइडेंटिटी एडमिट कार्ड में संशोधन किया, साथ ही साथ जैसे आधार कार्ड में आपने कुछ संशोधन कर दिया, नाम चेंज कर दिया, फ़ोटो चेंज कर दिया, उस केस में आपको वंचित कर दिया जाएगा, डिबार लगा दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर caught with a Bluetooth device at the time of frisking, यानी तलाशी के दौरान, फ्रिस्किंग यानी तलाशी के दौरान जब आपकी तलाशी ली जाती है, सेंटर पर प्रवेश करते हो, उस दरमियान ब्लूटूथ डिवाइस के साथ वो पकड़े गए हैं, तो ये तो डिबार होना ही है। अगला कारण है कॉट विथ चिट्स। अब भाई कौन कैंडिडेट जो चिट्स लेके आ रहे हैं, जो चिट्स यानी पेज पर लिखकर आप जो नकल करते थे ना एग्जाम्स देने के लिए, स्कूल्स एग्जाम में, कॉलेज एग्जाम्स में, वो चीज़ यहाँ पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कैंडिडेट लेकर आ रहे हैं। परीक्षा के दौरान किसी व्यक्ति को उन छोटे पेपर या नोट्स के साथ पकड़ा जाना जिनमें परीक्षा के उत्तर या संदर्भित जानकारी लिखी हुई, कोई उत्तर लिखा हुआ हो, अदर कोई फॉर्मूला वगैरह लिखा हुआ, इस प्रकार चिट्स लेकर आ रहे कैंडिडेट, तो उनको भी यहाँ पर डिबार किया गया। Caught with chits of paper during frisking, तलाशी के दौरान जो नकल के कागज़ हैं वो पकड़े गए। अब नकल के कागज़ हो सकते हैं या फिर किसी के पास पहले से पेपर आता तो वो चिट्स लेके आते, लेकिन यहाँ पर ऑनलाइन एग्जाम्स था तो क्या हो सकता है इसका कारण, लेकिन वो चिट्स लेके आए हैं ज़रूर, तो ध्यान रखना ऐसा कोई अदर पेज आपके पास ना हो जिसमें कोई फॉर्मूला वगैरह लिखा हो। Copying from answer written on palm of his hand, अब अपने हथेली, हाथ की हथेली पर लिखे उत्तर की कॉपी कर रहा था वो। अब हाथ की हथेली पर उन्होंने उत्तर लिख दिया, तो हाथ पर पैर पर कुछ भी लिखा हुआ नहीं होना चाहिए, इसका विशेषकर ध्यान रखिएगा। Copying questions of the exam, अब एग्जाम क्वेश्चंस को वो कॉपी कर रहा है, क्वेश्चंस को कहीं अदर जगह पर, जैसे हाथ पर क्वेश्चंस को उतार दिया है, अदर पेज पर उतार दिया है, तो क्वेश्चंस को वो स्टोर कर रहा है। क्वेश्चन आप स्टोर करके एग्जाम सेंटर से बाहर नहीं ले जा सकते हो, अपनी मेमोरी में स्टोर कर सकते हो, लेकिन अदर पेज पर, हाथ पर, ऐसे पार्ट पर जिनको कैरी कर सकते हो। तो परीक्षा के प्रश्नों की नकल करने का मतलब परीक्षा के प्रश्नों को लिखना या पुनरुत्पादित करना। Did not follow the direction, अब डायरेक्शन आप फॉलो नहीं कर रहे हो तब भी डिबार कर दिया जाएगा। वहाँ पर सेंटर पर जो लगे हुए हैं ना, वो आपको कहेंगे डायरेक्शन फॉलो करने के कि इस प्रकार आपको कोई काम करना, लेकिन आपने वो डायरेक्शन फॉलो नहीं की, कहीं पर साइन कराना था लेकिन आपने वहाँ पर साइन नहीं की, मना कर दिया उनकी डायरेक्शन, उस केस में आपको डिबार कर देंगे, did not follow the direction. Next है editing the admit card date from इक्कीस सात टू पच्चीस सात। अब एक कैंडिडेट ने क्या किया, एडमिट कार्ड में एग्जाम डेट जो 21 जुलाई 2022 थी ना, उसके स्थान पर 25 जुलाई 2022 कर दिया। तो ये भी गलत है, वो तो पकड़े ही जाएंगे भाई। जिस सेंटर पर एग्जाम है, कंप्यूटर सिस्टम में रहता है कि इनका एग्जाम एक्चुअल में आज है कि नहीं है, तो वहाँ पर एडमिट कार्ड में चेंज होने से उनको एग्जाम देने थोड़ी दिया जाएगा। तो ये तो बिल्कुल शुरुआती दौर पर ही वो पकड़ लेंगे, इस प्रकार तो बिल्कुल मत कीजिएगा। Editing the e admit card gender female to male, अब ये कौन कैंडिडेट है भाई, अपनी जेंडर है वो फीमेल से मेल में कन्वर्ट कर रहे हैं एडमिट कार्ड में, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। Editing the e admit card photograph female to male, अब फोटोग्राफ भी फीमेल से मेल में कर दिया और साथ साथ जेंडर भी चेंज कर दी, भाई फीमेल बन रही है मेल यहाँ पर, ये कारनामे कर रहे हैं कैंडिडेट। नेक्स्ट आपका fabricated experience certificate. Fabricate experience यानी कृत्रिम अनुभव, अनुभव को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। एक्चुअल में उनके पास वो अनुभव है नहीं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जब चेक किया तो उनके पास अनुभव प्रमाण पत्र काफ़ी एग्जाम्स होते हैं, जिसमें जैसे फेज वाला एग्जाम सिलेक्शन पोस्ट वाला होता है ना, उसमें अनुभव मांगते हैं काफ़ी बार, तो वो अनुभव बढ़ा चढ़ाकर फर्जी अनुभव पेश कर दिया, आप डिबार हो जाएंगे। डिबार किसी भी स्टेज पर हो सकते हो, ऐसा नहीं एग्जाम देने के दौरान हो, डीवीए के वक्त भी आप हो सकते हो। नेक्स्ट आपका fake document for domicile certificate. अब डोमिसाइल यानी निवास प्रमाण पत्र, ये काम आता है एसएससी जीडी जैसे एग्जाम्स में। एसएससी जीडी में आप जिस स्टेट से हो उस स्टेट स्टेट से ही आवेदन कर सकते हो। अब काफ़ी कैंडिडेट हैं अदर स्टेट से आवेदन करते हैं जिनकी कट ऑफ कम जाती है, तो उन्होंने फर्जी डोमिसाइल सर्टिफिकेट बना दिया, फेक बना दिया, जो बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पकड़े गए फर्जी दस्तावेजों के साथ में, तो उनको डिबार किया।
False person with disability certificate, तो यहाँ पर पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट आपने बना दिया, फॉल्स फर्जी आपने पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट बनाया तो भी बाहर हो जाएंगे। ये जो दिव्यांग विकलांगता वाला सर्टिफिकेट है। फॉर प्रोक्योरिंग इम्पर्सनेशन, तो इम्पर्सनेशन का तो हो ही रहा है कि सात साल वाला किसी और के नाम से परीक्षा देना है, अन्य कैंडिडेट आ गए किसी और के नाम पर। Forcefully enter the exam hall, ज़बरदस्ती परीक्षा हॉल में एंटर कर रहे हो आप ज़बरदस्ती हैं, तो वो तो बाहर होना ही है आप। Guilty of procuring impression impersonation, यानी आप यहाँ पर दोषी पाए गए हैं किसी और के स्थान पर परीक्षा देते हुए, तो आप बाहर हो जाएंगे। Impersonate procuring impersonations by any person, ये सेम चीज़ है, किसी अन्य के स्थान पर एग्जाम देना। नेक्स्ट आपका है इंडल्ज इन अनफेयर मीन्स। अब अनफेयर माल प्रैक्टिस, ये अनुचित साधन बहुत सारे होते हैं जिनमें से कोई आप एक गलती करते जो एडमिट कार्ड में होते हैं ना दिए हुए कि ये अनु अनुचित साधन है, जैसे आप सिस्टम में इधर उधर कोई दूसरे पास वाले कैंडिडेट को देख रहे हो तो वो भी एक अनुचित साधन है। अदर कोई आप अपने साथ लेके जा रहे हो मोबाइल वगैरह, सारे अनुचित साधन के अंतर्गत आ जाएंगे। तो ये आप करते हो तो इनमें कोई कारण विशेष नहीं बताया, डायरेक्टली कह दिया अनुचित साधन। Making statement which are incorrect और फॉल्स, गलत या झूठे बयान देना। काफ़ी बार होते हैं ना, आपकी सहमति ली जाती है, टिक मार्क लगाया जाता है कि जो एग्ज़ाम दे रहे हो वो आप ही हो, जो सर्टिफिकेट है वो बिल्कुल सत्यापित है, आपके द्वारा उनको साइन नीचे किया जाता है, शपथ ली जाती है। तो ये गलत शपथ ले ली है कैंडिडेट ने, एक्चुअली में वो स्टेटमेंट गलत दे दिया, उस केस में वो डिबार हो जाएंगे। जो आप स्टेटमेंट वादे करते हो, जैसे कैंडिडेट ने कर दिया कि वो ओबीसी से है, ठीक है, लेकिन वो ओबीसी एक तरीके से क्रिमिलियर में आ, नॉन क्रिमिलियर नहीं था, तो गलत स्टेटमेंट दे दिया उन्होंने कि ओबीसी नॉन क्रिमिलियर से हैं और शपथ दे दी, तो वो एक गलत चीज़ हो जाएगी यदि वो नहीं है तो वो फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा। Making statement which are incorrect और फॉल्स, या फिर सरप्रेसिंग मटेरियल, गलत या झूठे बयान देना, महत्वपूर्ण जानकारी है उसको छिपा रहे हो, उस केस में डिबार। माल प्रैक्टिस बता दिया, अनुचित और गैर कानूनी आचरण है, कदाचार, इसमें काफ़ी कारण आ जाते हैं। Malpractice during frisking and document verification है, तलाशी और दस्तावेज सत्यापन के दौरान कदाचार किया गया है। Mismatch handwriting signature and photograph, ये भी ध्यान देना, यदि आपका फोटोग्राफ एडमिट कार्ड के फोटोग्राफ से बिल्कुल अलग है उस केस में डिबार हो जाएंगी। यदि आपके सिग्नेचर बिल्कुल अलग हैं बाहर हो जाएंगी। आपकी हैंडराइटिंग है वो बिल्कुल अलग है तो बाहर हो जाएंगी। पहले हैंडराइटिंग भी ली जाती थी, किसी भी स्टेज पर वो हैंडराइटिंग चेंज हो जाती थी तो डिबार कर दी गई। Mismatch of name in his e admit card with his ID card, तो यहाँ पर उनके आईडी कार्ड में अलग नाम था, जैसे कि आधार कार्ड में अलग नाम लेकिन एडमिट कार्ड में अलग नाम, तो मिसमैच हुआ तो डिबार कर दिया। Mismatch of sign name in her e admit card and actual name, तो यहाँ पर जो साइंड नेम था, जैसे किसी कैंडिडेट का नाम था राहुल, ठीक है, अब साइन में उन्होंने राहुल की जगह कर दिया मतलब विक्रम कर दिया और एडमिट कार्ड में उनका नाम है राहुल, एडमिट कार्ड में राहुल है लेकिन सिग्नेचर वो विक्रम नाम से कर रहा है, तो भाई सिग्नेचर का मतलब भी कहीं ना कहीं उसमें राहुल का तो देखना चाहिए ना, विक्रम कैसे आ रहा है। तो उस केस में मिसमैच होने पर उनको बाहर किया गया। Mismatch of handwriting and signature, अब सिग्नेचर में यदि मिसमैच है, हैंड राइटिंग अलग है तो बाहर हो जाएंगे। सिग्नेचर में केवल सिग्नेचर में ही आपकी मिसमैच है तो भी बाहर हो जाएंगी। नेक्स्ट आपका पजेशन ऑफ ब्लूटूथ डिवाइस, आप ब्लूटूथ डिवाइस के मालिक बन गए, वहाँ पर ब्लूटूथ डिवाइस लेकर आ गई, स्पाई कैमरा लेकर आ गई, अदर कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट लेकर आ गई, उसके साथ पकड़े गए तो बाहर होने हैं। और पजेशन ऑफ चिट, आप नकल कोई लेकर आ गए हैं ना, चिट लेके आ गए तो बाहर हो जाएंगे। पजेशन ऑफ चिट या रफ सीट, रफ सीट आप बाहर लेके आ गए या फिर नकल की कोई कागज़ लेकर आ गए, बाहर है आप, डी बाहर है। Possession of duplicate commission copy, अब दो टाइप की कॉपी होती है एडमिट कार्ड में भी, एक की आपकी स्टूडेंट कॉपी होती है, एक कमीशन कॉपी होती है। आप स्टूडेंट कॉपी लाना था, आप कमीशन कॉपी लेके आ गए, दिक्कत आ सकती है, ध्यान देना। नेक्स्ट अपना possession of electronic gadget in the exam hall, exam hall में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आप लेकर आ गए। पजेशन ऑफ मोबाइल फ़ोन आप लेकर आ गए, आप पेन ड्राइव लेकर आ गए एग्जाम हॉल में, आप कोई सस्पेक्टेड इलेक्ट्रॉनिक अन्य डिवाइस लेके आ गए हैं जो नहीं लाना था तो आप डिबार हो जाएंगे। Producing fake document of domicile certificate का आपको बता दिया, मूल निवास आप फर्जी बना के लेके आ गए। Scribe marked the answer by his own on behalf of the candidate, अब कैंडिडेट है, किसी अभ्यर्थी के साथ में कोई स्क्राइब आया है तो स्क्राइब तो उनको सपोर्ट करेगा, सवाल क्या लिखा हो वो आंसर है अपने मन से नहीं दे सकता, लेकिन काफ़ी स्क्राइब है जो अपने मन से आंसर दे देते तो भाई वो डिबार हो जाते। Submitted fake certificate and marksheet, आपने फेक मार्कशीट सबमिट कर दी है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के मध्य आपने कोई फेक सर्टिफिकेट दे दिया तो डिबार है आप। Submitting false statement to the commission, गलत आपने शपथ दी, गलत बयानबाजी की, उस केस में गलत स्टेटमेंट दिया आपने। टेम्परिंग ई एडमिट सर्टिफिकेट, आपने ई एडमिट कार्ड में कोई गड़बड़ी की है, आपने छेड़छाड़ किया है एडमिट कार्ड के नाम में, डेट ऑफ बर्थ में, फादर नाम में, एग्जाम डेट में, कुछ भी छेड़छाड़ की है, उस केस में डिबार हो, आपने फोटोग्राफ वगैरह में छेड़छाड़ कर दी है तो। टेम्परिंग द पीएच सर्टिफिकेट है, फिजिकल हैंडीकैप सर्टिफिकेट में आपने छेड़छाड़, उस केस में भी आप डिबार हो। Tampering with the e admit certificate issued by the commissions, e admit card में आपने टेम्परिंग की है, डिबार हो। Unfair means and indulged in malpractice during exam, exams में आपने माल प्रैक्टिस की है, कदाचार किया है या फिर अनुचित साधनों का प्रयोग किया तो आप डिबार हो। Using another candidate of this examination as scribe, scribe में अन्य कैंडिडेट नहीं होना चाहिए, खुद अभ्यर्थी एग्जाम दे रहा है उसके साथ में अदर उस एग्जाम का अन्य अभ्यर्थी हैं जो वो एग्जाम देने जा रहा है, तो दो अभ्यर्थी है उस एग्जाम्स की, तो वो एज ए स्क्राइब नहीं बैठ सकता है। नेक्स्ट अपना Writing were found on the back of his admit card during the exams. अब एडमिट कार्ड के दूसरी तरफ आपने कुछ लिख दिया, आपने सवाल लिख दिया, याद नहीं हो रहे थे, अब पीछे सवाल का आंसर सोचा बाद में देखूंगा उसका क्या आंसर है, कोई टफ सवाल था, तो सवाल एडमिट कार्ड के पीछे आप कुछ भी नहीं लिख सकते हो, ध्यान देना। ये परीक्षा के दौरान ये एडमिट कार्ड के पीछे लिखावट पाई गई, डिबार हो गई। Writing were found on on the feet of the candidates during the exams. यहाँ पर पाँव पर उन्होंने कुछ लिख दिया है, अपने पाँव पर कुछ लिख दिया, पैर पर कुछ लिख दिया तो भी डिबार कर दिया, भाई क्या कर रहे हैं candidate. Writing on his body, अपने हाथ पर, बॉडी के किसी भी पार्ट पर कुछ भी लिखावट मिली है तो वहाँ पर कैंडिडेट को वो देख रहा है जो एग्जाम्स के ऊपर निरीक्षक खड़ा है, उस केस में यदि उनको लगता है तो वो डिबार कर सकते हैं, आप उनको सपोर्ट नहीं करते हो जांच वगैरह में। तो ये उनचास लगभग ऐसे यूनिक कारण थे जिनकी वजह से कैंडिडेट को डिबार किया गया है। तो इनसे आपको सावधान रहना है। एसएससी का कोई भी एग्जाम्स देते हो। 2018 में एसएससी ने एक नोटिस निकाला था जिसमें बताया था कि कौन से कारणों से आपको कितना वर्ष का, कितने समय का डिपार्टमेंट मिलेगा। तो वो अलग-अलग कारण थे, जैसे आप एग्ज़ाम से कोई ओएमआर सीट है, रफ सीट है, एडमिशन सर्टिफिकेट जो बाहर नहीं ले जाना था, कमीशन की कॉपी आप बाहर ले गए, उस केस में दो वर्ष की आपको सज़ा थी, यानी सज़ा नहीं डिबार किए जा रहे थे। आपने मिसबिहेव किया, सपोर्ट नहीं किया जांच के दौरान, तो सुपरवाइजर, इन्विजिलेटर, सिक्योरिटी गार्ड के साथ मिसबिहेव किया तो तीन साल के लिए डिबार हो। और obstructing the conduct of exam, instigating other candidate not to take the exam, candidate को बताया आप एग्जाम मत दो, इस प्रकार आपने बीच में कुछ गड़बड़ी की तो तीन साल के लिए बाहर हो। फॉल्स स्टेटमेंट आपने किया है, कोई जानकारी छिपाई है तो तीन साल के लिए बाहर हो। Support influence of his her candidate by the any irregular और इम्प्रॉपर मीन्स, उस केस में तीन साल है। आपने मोबाइल फ़ोन वगैरह आप लेके आ गए फ्रिस्किंग तलाशी के दौरान, जो स्विच ऑन था या फिर स्विच ऑफ मोड कुछ भी था, तीन साल के लिए डिबार हो। इस प्रकार अलग अलग कारणों से यहाँ पर डिपार्टमेंट दे रखा है। सात वर्ष में काफ़ी कैंडिडेट डिबार हैं, जैसे आप अन्य कैंडिडेट के स्थान पर एग्जाम दे रहे हो सात वर्ष तक, आपने स्नैपशॉट है या फिर वीडियो बना दिया क्वेश्चन पेपर का, कहने का मतलब एग्जाम हॉल में आप फ़ोन लेकर आए लैब में, वहाँ पर उसका वीडियो सारा वायरल किया, सात साल के लिए डिबार हो। Sharing exam terminal through remote desktop, आप रिमोटली अपना एग्जाम टर्मिनल जो सिस्टम है ना वो हैकिंग करके, हैक करके कोई अदर कैंडिडेट बाहर बैठा सॉफ्टवेयर उस कंप्यूटर पर कहीं आपके रूम वगैरह घर पे, वो आपका, आप तो एक डमी के रूप में बैठे हो लेकिन कोई एग्जाम और दे रहा है, सिस्टम को हैक कर लिया तो सात साल के लिए डिबार हो। नहीं नहीं, हैक करना, मैनिपुलेट करना सर्वर को सात साल के लिए डिबार है। ब्लूटूथ डिवाइस स्पाई कैमरा लेके आए, सात साल के लिए बाहर है। Unfair mean in exam और like copying from unauthorised source such as written material और एनी पेपर और बॉडी पार्ट्स, आपने कोई क्वेश्चंस वगैरह अपने हाथ पर एडमिट कार्ड पे लिख दिया तो सात साल के लिए बाहर हो। थ्रेटनिंग वेपन्स आप लेकर आ गए हैं, धमकी वगैरह दे रहे हो, सात साल के लिए बाहर हो। और फिर assault, use of force, causing bodily harm, किसी के साथ धक्का मुक्की आप कर रहे हो तो सात साल के लिए बाहर हो। फायर आर्म्स, वेपन्स, ये भी पाँच वर्ष के लिए सज़ा है। Appearing in the exam with false admit card, आप एडमिट कार्ड में जालसाजी की है, छेड़छाड़ी की है तो पाँच वर्ष के लिए बाहर हो। डैमेजिंग एग्जाम रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर, आपने एक सॉफ्ट कंप्यूटर है उसको ही डैमेज कर दिया तो पाँच साल के लिए आप बाहर हो जाएंगे। Taking exams by candidate who is examination duty in, अब एग्जामिनेशन ड्यूटी है लेकिन वो एग्जाम दे रहा है उनको, तो तीन साल के लिए डिबार है। तो ये कुछ कारण बताए थे जिनके कारण आप कितने वर्ष के लिए डिबार हो सकते हो एसएससी ने दो हज़ार अट्ठारह में। और कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे और उसकी PDF मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, तो टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। न्यू कैंडिडेट है, टेक्स्ट बुक की मॉक टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो TTGK कूपन कोड यूज़ कर लेना। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।